परिचय हलो दोस्तों, मैं फिर आ गया हूँ और आपको दिखाने के लिए कुछ लाया हूँ. जरा इन चीजों को देखिये, ये सब सॉलिड यानी ठोस चीजें हैं. आज हम सॉलिड यानी ठोस चीजों और उनके आकार के बारे में जानेंगे. आउ सीखें ठोस चीजों की पहचान किसी ठोस चीज को लुड़काने और खिसकाने के बारे में बताना, ठोस चीजों के आकार को पहचानना. ठोस को समझना एक दोस्तों, जरा इस इंट को देखो, ये ठोस है, इस इंट का एक खास आकार है, इसकी लंबाई, चोडाई और मोटाई है, ये सक्त है, हम इसे दबा कर इसका आकार नहीं बदल सकते तो हम कह सकते हैं कि ठोस चीज का एक खास आकार होता है और इसे आसानी से नहीं दबाया जा सकता ठोस को समझना दो, अब इस ताले को देखो, क्या ये ठोस है? सही कहा, ये ताला ठोस है, इसका एक खास आकार है, इसकी लंबाई, चोड़ाई और उचाई है और क्या हम इसे दबा सकते हैं? नहीं, हम इसे नहीं दबा सकते, ये सक्त है. लुड़काना और खिसकाना क्या आप जानते हैं कि ठोस चीजों को लुड़काया और खिसकाया जा सकता है? आईए देखते हैं, हम गोल ठोस चीजों को लुड़का सकते हैं, और हमें उन ठोस चीजों को खिसकाना होता है, जो गोल नहीं होती. ठोस के आकार एक, ठोस चीजों के अलग-अलग आकार होते हैं. अब हम अलग-अलग आकार वाली ठोस चीजों के नामों को जानेंगे. आकारों और उनके नामों को स्क्रीन पर दिखाया गया है. वृत, शंकू, बेलन और घन. ठोस के आकार दो. क्या आप इस मुम्बत्ती का आकार बता सकते हैं? हाँ, आपने सही बताया. यह बेलनाकार है. हमने क्या चर्चा की? जिन चीजों का एक निश्चित आकार होता है, उन्हें ठोस कहते हैं. ठोस चीजें लुढक और खिसक सकती हैं. ठोस चीजों का अलग-अलग आकार होता है. व्रित, शंकू, बेलन और घन.